हलो फ्रेंड्स मैं हूँ प्रियांका आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है आज मैं बनाने जारी हूँ चौको लवा केक इसे मैंने सिब तीन ही चीजों से बनाया है तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते है सबसे पहले बिस्किट में इसे क्रीम को अलग कर लेना है फिर बिस्किट को चोटे टुकडे में तोर कर इसे ब्लेंडर में डालना है फिर इसे एक फाइन पाउडर बनाना है यहाँ पे मैंने एक चमज बेकिंग पाउडर और थ्री फोथ कर दूद में लाया है अब इसे अच्छे से फेट लेंगे विस्क की हेप से इसे अच्छे से फेट लेंगे अगर अब के पास विस्क नहीं है तो आप फॉक से भी फेट सकते हैं यहाँ पे मैंने इडली स्टैंड लिया है उसे अच्छे से ओयल ग्रीस कर रही हूँ सासी साथ मैंने यहां पर सीगलीकौन मोल लिया है इसमें भी अंदर से तेल लगा दूंगी इसमें अगर हम बनाते हैं तो यह बहुत ही इसी होता है इसे एugenी निकल जाता है अगर आपके पास यह नहीं है तो कोई बात नहीं आप ऐसे कोई बोल लेकर उसके अंदर में सारे मोल्ड में एक एक चम्मच करके बैटर डाल दूंगी इसे पूरा नहीं भरना है क्योंकि ये पूरा उपर तक फूलेगा अब इसमें मैंने एक चॉकलेट का स्लाइस डाला है इसके बीच ओ बीच इसके उपर से मैंने थोड़ा और बैटर डाल दिया और इसे एक बड़ टैप कर लोगी याद रखे इसे सिफ फाफी बना है पूरा नहीं इसी तरह मैंने दुसरा भी सेम प्रोसेस से बनाया है यहां पर मैंने बचे हुए क्रीम को उपर से डाल दिया है और उसके उपर बैटर से कॉवर कर दूँगी फिर एक बड़ टैप कर लूँगी उधर मैंने पैन को पहले ही 5 मिनिट के लिए लो फ्लेप में प्रीहीट कर लिया है इसके उपर यह बैटर वाला प्लेट और 30 मिनिट के लिए लो फ्लेम में बना लूँगी इसी तरह मैंने दूसरा वाला भी बनाया है आप देख सकते हैं यह पुरा उपर तक कुल चुका है अब मैंने एक चाकू की मदद से चेक किया जैसा कि आप देख सकते हैं चाकू बिलकुल क्लिया है इसका मतलब यह अच् इसकाल के प्लेटिंग करते हैं बस हमारा चॉकोलावा केक तैयार है अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगात हो तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा थैंक यू कर दो